हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Maths 1 algebra का Practice Set 4.3, जिसके हम लोगों ने दो लेक्चर्स ऑलरेडी कर लिए हैं। पहले लेक्चर्स में मैंने आपको सारी प्रॉपर्टीज, इसके कॉन्सेप्ट समझाए थे और ये फर्स्ट क्वेश्चन के चार क्वेश्चन सॉल्व किए थे दो मेथड से, एक नॉर्मल मेथड था और एक के मेथड था। फिर मैंने सेकंड लेक्चर में आपको ये सेकंड क्वेश्चन कराया जिसके चार क्वेश्चन किए एंड ये थर्ड क्वेश्चन कराया। आज हम इसके थर्ड लेक्चर में ये Practice Set 4.3 खत्म कर देंगे। थोड़ा लंबा लेक्चर होगा because ये फोर्थ क्वेश्चन जो है इसमें छह अलग अलग क्वेश्चंस है और इसमें तीन अलग टाइप के क्वेश्चंस है। एक बार सारे क्वेश्चंस ऑब्जर्व करते हैं, फिर हम लोग ये प्रैक्टिस सेट शुरू करेंगे। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखिए question number 3, question number 4 and question number 6। ये तीनों क्वेश्चंस में देखो ऊपर एक टर्म, दूसरा टर्म, फिर से देखो सेम टर्म है नीचे, यहाँ पे नीचे दोनों जगह सेम टर्म है। इधर भी देखो ऊपर root four x plus one, यहाँ पे भी सेम, इधर भी सेम, इधर भी सेम, और ऊपर प्लस नीचे माइनस, यहाँ पे भी ऊपर प्लस नीचे माइनस। इसमें देख लो, ये देखो three x minus four cube, यहाँ पे भी three x minus four cube, यहाँ पे एक्स प्लस वन क्यूब, यहाँ पे भी एक्स प्लस वन क्यूब। ये माइनस प्लस उल्टा है, देखो ऊपर प्लस माइनस, ये माइनस प्लस, पर ये तो बहुत ईजीली पता है ना आपको, उल्टा कर दोगे, इन्वर्टेंडो लगा दोगे तो ये भी सेम ऊपर प्लस नीचे माइनस हो जाएगा। तो ये तीनों क्वेश्चन में हम लोगों को ऐसा मिल रहा है, देखो ये सेम टर्म सेम टर्म, फिर यहाँ पे भी सेम टर्म सेम टर्म, ठीक है। तो पहले हम लोग ये तीन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे क्योंकि ये छह क्वेश्चंस में से ये तीन क्वेश्चन सबसे ज्यादा इजी है। इसका मतलब ये नहीं कि ये डिफिकल्ट है, लेकिन ये थोड़ा अलग है। ये तीन क्वेश्चन में वही करना है जो हम लोगों ने यहाँ पे किया था, ठीक है। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाना है और उसको सिंप्लीफाई करना है। चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन दिया है two x plus one the whole square plus two x minus one the whole square. नीचे देख लो two x plus one the whole square minus two x minus one the whole square equal to seventeen upon eight. अभी आपको ऐसा लग रहा है कि ऑलरेडी कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाया हुआ है, तो क्यों लगाएंगे? थर्ड क्वेश्चन जो किया था, ये फोर्थ है, थर्ड क्वेश्चन में भी ऐसे ही था, थोड़ा सिंपल टर्म था बट ऐसे ही था ना। आपको समझना है कि ये पूरा न्यूमरेटर एक ए है और ये न्यूमरेटर एक बी है, ठीक है। तो आपको इस पे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो क्या मिलेगा, A plus B upon A minus B. लेकिन ए के जगह पे ये पूरा न्यूमरेटर आएगा, बी के जगह पे पूरा डिनोमिनेटर आएगा। और कॉपी करते वक्त साइन का मिस्टेक नहीं करना है। इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम वही होगा, आपके कॉन्सेप्ट सही होंगे, सब कुछ सही होगा, लेकिन ये प्लस माइनस इधर का उधर चेंज हो जाएगा और अगर एक साइन यहाँ वहां हुआ तो पूरा क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा। इसलिए एकदम ध्यान से, ये देखो ये न्यूमरेटर है, ये डिनोमिनेटर है। तो जब मैं इस पे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाऊंगा तो मुझे मिलेगा numerator plus denominator upon numerator minus denominator, right. लेकिन न्यूमरेटर ये इतना बड़ा है, ठीक है, तो ये दोनों जगह ये आएगा एंड डिनोमिनेटर ये इतना बड़ा है, ठीक है। तो इसको लगाएंगे राइट साइड में तो बहुत ईजी है, seventeen plus eight upon seventeen minus eight ऐसे आ जाएगा। तो इस पे लगाओ कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, यहाँ देख लो ये देखो ये पूरा न्यूमरेटर है, डबल चेक करने का हमेशा। फिर यहाँ पे एक बार प्लस एक बार माइनस, क्योंकि हमने कॉम्पोनेंडो और डिविडेंडो लगाया, कॉम्पोनेंडो का प्लस डिविडेंडो का माइनस, ठीक है। फिर ये देखो ये वाला जो पार्ट है वो डिनोमिनेटर से आया है, दिख रहा है, दोनों जगह सेम डिनोमिनेटर है, और राइट साइड में तो 17 प्लस 8 अपॉन 17 माइनस 8 आ गया, ठीक है। अभी ये ब्रैकेट खोलेंगे तब ये प्लस जब अंदर जाएगा तो साइन का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, because plus will not change the sign, but when this minus will go in, ये नेगेटिव हो जाएगा और ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। बाकी ये फर्स्ट टर्म में तो कोई डिफरेंस नहीं आएगा, सिर्फ ब्रैकेट डिलीट हो जाएंगे। यहाँ पे राइट में क्या होगा, 17 प्लस 8 हो जाएगा 25 एंड 17 माइनस 8 हो जाएगा 9। तो ये ब्रैकेट खोलते हैं तो ऐसा आ जाएगा। ये ऊपर के टर्म्स देखो सेम टू सेम है, नीचे ये माइनस यहाँ गया तो ये माइनस आ गया, और ये माइनस और ये माइनस प्लस हो गया तो ये इसके सामने प्लस आ गया। राइट साइड में 17 प्लस 8 आ गया 25, 17 माइनस 8 आ गया 9। ध्यान से कॉपी किया नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पे देयरफॉर डाल देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कोई रीजन लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने सिर्फ ब्रैकेट्स खोले हैं। अब यहाँ देख लो, इसकी साइन माइनस है और ये सेम टर्म इधर है लेकिन उसका साइन प्लस है, तो plus something minus something, same quantity जब भी होगा और उसका साइन अलग अलग होगा तो कैंसिल हो जाएगा ना। What is 5 minus 5, 5 minus 5 0 है क्योंकि ये प्लस 5 है, ये माइनस 5 है। वैसे ही ये देख लो सेम है ये दोनों, बट एक जगह प्लस है एक जगह माइनस है, तो ये दोनों हो जाएंगे कट। ओके, नीचे देखो, नीचे यहाँ पे इसके सामने माइनस है, two x plus one the whole square, देखो two x plus one the whole square, तो दोनों सेम है लेकिन यहाँ पे प्लस है यहाँ पे माइनस है, तो ये भी हो जाएगा कट। पहला क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड वाला इसलिए एकदम आराम से कर रहे हैं, बाद में आगे जाके सेम टाइप है तो फटाफट हो जाएगा। अब देखो ये सेम टू सेम है, two x plus one the whole square, two x plus one the whole square, दोनों ऐड होगा तो हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा therefore two times two x plus one the whole square. Same है ना, देखो इधर वन है इधर भी वन है, तो ये तो दोनों में है तो ये तो आएगा ही, लेकिन वन प्लस वन हो जाएगा टू, ठीक है। वैसे डिनोमिनेटर में क्या मिलेगा आपको, डिनोमिनेटर में आपको मिलेगा टू टाइम्स, ये देखो सेम है वन वन है आगे, तो पहले ये तो लिख ही देंगे, फिर आगे वन प्लस वन हो जाएगा टू। राइट साइड में कोई चेंज नहीं, ट्वेंटी फाइव अपॉन नाइन ही रहेगा। ये टू और ये टू ऊपर नीचे टू वन ज़ार टू वन ज़ार कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे स्क्वायर यहाँ पे स्क्वायर, ये ट्वेंटी फाइव को आप फाइव स्क्वायर लिख सकते थे ना, और ये नाइन को आप थ्री स्क्वायर लिख सकते थे।
तो अगर मैं वैसा लिख दूं सपोज यहाँ पे आपके बेनिफिट के लिए, यहाँ पे फाइव स्क्वायर लिख दिया और यहाँ पे थ्री स्क्वायर लिख दिया। अब सब जगह स्क्वायर रूट ले लो, पूरे का स्क्वायर रूट ले सकते हैं, तो यहाँ का ये कट हो जाएगा, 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 ईजी हो जाएगा ना काफ़ी। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग ये सेम लिखेंगे लेकिन ये सब जगह के स्क्वायर कट हो जाएंगे। तो कैसे आएगा, तो यहाँ पे दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लिया, तो देखो ये स्क्वायर गया, ये स्क्वायर गया, ये गया, ये गया, तो सब कुछ बिना स्क्वायर के आ गया। अच्छा यहाँ पे ना टेक्स्ट बुक में जो आंसर दिया है उसके हिसाब से सिर्फ पॉजिटिव स्क्वायर रूट कंसिडर किया। आगे जाके लाइफ में टेंथ के बाद कभी पॉजिटिव नहीं, दोनों आएगा, प्लस और माइनस दोनों, लेकिन यहाँ पे नहीं दिया है तो मैं आपको कंफ्यूज नहीं कर रहा और सिर्फ एक ही पॉजिटिव स्क्वायर रूट ही ले रहा हूँ, ठीक है। टीचर भी पीछे के आंसर्स देख के वो लेने वाली है, नहीं तो मैं भी आपको प्लस और माइनस बताता लेकिन फालतू में कंफ्यूजन होगा। बस इतना याद रखना कि मैंने बताया था जब भी स्क्वायर रूट लेंगे तो प्लस एंड माइनस दोनों आंसर आता है। अभी आ गया, इसको तो सॉल्व करना बहुत ईजी है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री से मल्टीप्लाई होगा, फाइव से मल्टीप्लाई होगा, एक्स के लिए सॉल्व कर देंगे तो एक्स का आंसर आ जाएगा। इतना तो कर सकते हैं ना खुद से, कि वो भी बताऊं, चलो बता देता हूँ क्या आएगा। Three into two x plus one is equal to five into two x minus one, ऐसे ही होगा ना, ये इससे ये इससे, ब्रैकेट खोल दो, थ्री इंटू टू एक्स हो जाएगा six x plus three into one हो जाएगा three, five into two x हो जाएगा ten x, five into minus one हो जाएगा माइनस फाइव। ये सिक्स एक्स को उधर भेज दो, ये माइनस फाइव को इधर लेके आओ, तो आपको यहाँ प्लस थ्री बचा था, वो माइनस फाइव यहाँ पे आएगा, बन जाएगा प्लस फाइव। ये टेन एक्स ऐसे ही रहेगा, सिक्स एक्स वहाँ से आएगा, माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा ना, इधर प्लस था उधर जाके माइनस, ये इधर माइनस फाइव था उधर जाके प्लस, थ्री प्लस फाइव हो जाएगा eight, ten x minus six x हो जाएगा फोर एक्स। अभी आपको एक्स का वैल्यू चाहिए तो आप क्या करेंगे, ये एक्स को इधर रखेंगे लेकिन फोर को दूसरी तरफ भेज देंगे, वो डिवाइड होगा ना, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहाँ पे डिवाइड होगा। फोर और एट दोनों फोर में जाते हैं तो फोर वन ज़ार फोर टू ज़ार, क्या मिल गया two upon one which is two equal to x, जिसको आप लिख सकते हो एक्स इक्वल टू टू, ठीक है। अब उन्होंने यही पूछा था, एक्स का वैल्यू निकाला था, बोला था solve the following equation. Solve करना मतलब जो इसमें अननोन है ना, जो इसमें नहीं दिया गया उसका वैल्यू निकालना। तो देखो एक्स नहीं दिया था तो हम लोग ने एक्स का वैल्यू निकाला, एक्स का सोल्यूशन निकाल दिया और इसको सॉल्व कर दिया। एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो, इसमें ये दो स्टेप में ही कहीं ना कहीं पे सिली मिस्टेक होगा और ये पूरा क्वेश्चन खराब हो जाएगा। इसलिए जब भी ये स्टेप कर लो ना, उसके बाद चेक करने का ये टर्म और ये टर्म सेम है, ये टर्म और ये टर्म सेम है, क्योंकि कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाया ना, तो numerator plus denominator, numerator minus denominator, ठीक है। कट करते वक्त ध्यान रखना है। यहाँ पे मैंने आपको बताया था हम सिर्फ पॉजिटिव स्क्वायर रूट ले रहे हैं। डन, चलो कॉपी कर लो नोटबुक में फटाफट से।
नेक्स्ट करते हैं, फोर्थ क्वेश्चन में दिया है छतरी of four x plus one plus छतरी ऑफ एक्स प्लस थ्री, नीचे देखो same four x plus one x plus three, लेकिन बीच में माइनस साइन है। सेम टाइप का क्वेश्चन है, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे। ऐसे मत सोचो अरे sir already plus minus componendo dividendo दिख रहा है, दिख रहा है तो भी उसके ऊपर लगा ही सकते हैं, ये मैंने आपको सेकंड लेक्चर में ही बताया था। तो इसके ऊपर ये पूरा न्यूमरेटर, ये डिनोमिनेटर, तो numerator plus denominator and numerator minus denominator equal to right side में four plus one, numerator plus denominator, numerator minus denominator. ठीक है, ये न्यूमरेटर ये पूरा बड़ा वाला कचरा आएगा, डिनोमिनेटर ये पूरा नीचे वाला आएगा। ध्यान से एकदम साइन कॉपी करना है। तो कैसे दिखेगा ये, ये देख लो, न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर, फिर same numerator minus denominator. Right side वाला तो मैंने एक्सप्लेन कर दिया था, क्या किया हमने, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाया। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, ये ब्रैकेट खोल देंगे। ब्रैकेट खोलेंगे तो ये प्लस साइन तो कुछ यहाँ पे मस्ती नहीं करेगा, लेकिन ये माइनस साइन जैसे ही अंदर जाएगा ये वाला नेगेटिव हो जाएगा और ये माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा। ठीक है, राइट साइड में फोर प्लस वन फाइव आ जाएगा, फोर माइनस वन थ्री आ जाएगा। ध्यान से, तो ये ब्रैकेट्स खोल दिए। देखो यहाँ पे ऊपर ये प्लस, ये वाला तो प्लस ही रहेगा और ये प्लस इंटू माइनस माइनस ही रहेगा, रूट एक्स प्लस थ्री। नीचे क्या होगा, ये माइनस हो जाएगा एंड यहाँ पे ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा। अब देख लो यहाँ पे minus root of x plus three और यही मैं माइनस के जगह plus root of x plus three, same term but sign एक जगह प्लस एक जगह माइनस, तो हो जाएगा ना कट। तो मैं इसको और इसको कट कर सकता हूँ। ठीक है, ये टर्म गायब। नीचे देखो यहाँ पे माइनस है फोर एक्स प्लस वन के साथ, यहाँ पे देखो फोर एक्स प्लस वन के साथ कुछ नहीं, मतलब प्लस है, तो सेम टर्म डिफरेंट साइन, तो कैंसिल हो जाएगा, ये भी कैंसिल हो जाएगा। ओके, ऊपर क्या बचा आपके पास, ऊपर आपके पास एक बार root four x plus one, दूसरी बार root four x plus one. देखो यहाँ पे वन है ना आगे, तो जब इनको ऐड करोगे तो ये तो सेम आएगा ही, एंड वन प्लस वन हो जाएगा टू, तो आपको नीचे मिलेगा टू टाइम्स जो भी आएगा। और यहाँ पे देखो root x plus three, root x plus three, यहाँ पे भी वन, यहाँ पे भी वन, तो रूट एक्स प्लस थ्री तो आएगा ही, प्लस साथ में प्लस वन प्लस वन हो जाएगा प्लस टू। ओके, तो यहाँ पे भी आपको नीचे टू के साथ रूट एक्स प्लस थ्री मिलेगा, ऐसे आएगा। ठीक है, ऊपर देखो root four x plus one, root four x plus one, two root four x plus one, root x plus three, root x plus three, two root x plus three. Root देख के डरो मत, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, हमने जैसे इसके पहले वाला क्वेश्चन सॉल्व किया एग्जैक्टली सेम वे में कर रहे हैं। अब ऊपर नीचे टू सेम है तो कैंसिल हो जाएगा। अब मुझे x का वैल्यू निकालना है, लेकिन x तो छतरी के अंदर है, ये छतरी को भगाएंगे कैसे? छतरी पे हवा डालेंगे तो उड़ जाएगी, हवा मतलब स्क्वायर डालना पड़ेगा ना, सब जगह स्क्वायर कर देंगे तो ये छतरी के साथ स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पे फाइव स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, थ्री स्क्वायर हो जाएगा नाइन।
ये टू का टेंशन मत लो, टू तो कट गया है, कुछ नहीं है वहां पे अभी, ठीक है। तो ये दोनों साइड को स्क्वायर कर दो तो हम लोग को ये छतरी कैंसिल कर सकते हैं, ऐसे आ जाएगा। इसको स्क्वायर किया तो सिर्फ फोर एक्स प्लस वन बचेगा, इसको किया तो सिर्फ एक्स प्लस थ्री बचेगा, इसको किया तो फाइव स्क्वायर हो जाएगा, five into five twenty five, three का स्क्वायर हो जाएगा नाइन। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करने का है, बस एक्स का वैल्यू आ जाएगा। वीडियो पॉज करो और खुद से सॉल्व करो क्रॉस मल्टीप्लाई करके, क्या आता है एक्स का वैल्यू बताओ मुझे, कैसे आया होगा, चेक कर लो, कहीं मैं मिस्टेक नहीं किया ना। ये x equal to sixty six upon eleven आया, दोनों इलेवन में जाते हैं, कट कर सकते हैं हम लोग, eleven one are eleven six are, six upon one हो जाएगा सिक्स। यहाँ पे देख लो क्रॉस मल्टीप्लाई किया, nine into four x plus one, twenty five into x plus three, nine into four x thirty six x, nine into plus one nine, twenty five into x twenty five x, twenty five into plus three plus seventy five. फिर यहाँ वहाँ किया एक्स का वैल्यू फाइंड करने के लिए, ट्वेंटी फाइव एक्स को वहाँ लेके गए तो माइनस हो गया, प्लस नाइन को वहाँ लेके गए तो माइनस नाइन हो गया, फिर सॉल्व कर लिया। आया समझ में? कुछ फर्क पड़ा क्या? रूट है तो सिर्फ यहाँ पे रूट को हटाने के लिए स्क्वायर करना पड़ा। इसके पहले के क्वेश्चन में क्या था, यहाँ पे स्क्वायर था तो स्क्वायर को हटाने के लिए स्क्वायर रूट करना पड़ा था बस। ओके, पूरा सोल्यूशन देख लो एक बार, फिर से बता रहा हूँ, ये दो स्टेप में ही सबसे ज्यादा मिस्टेक होगा, यहाँ इसके बाद कोई मिस्टेक होने का चांस नहीं है। और यहाँ पे कॉपी करने में मिस्टेक होगा, ऊपर से फर्स्ट स्टेप से नेक्स्ट स्टेप कॉपी करेंगे तभी मिस्टेक होता है। तो एकदम ध्यान से करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो वो मिस्टेक हम नहीं करेंगे। कर लिया कॉपी नोटबुक में? नेक्स्ट करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन, खुद से ट्राई करना है क्या? देखो यहाँ पे क्यूब है, मैंने आपको थर्ड क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व कराया था। थर्ड में क्या था देखो, यहाँ देख लो, मैंने आपको थर्ड क्वेश्चन कराया था जिसमें यहाँ पे स्क्वायर था हर जगह, अब यहाँ पे हर जगह क्यूब है। अंदर क्या है वो देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये देख लो यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पे क्यूब है, ठीक है, यहाँ पे ऊपर प्लस है, यहाँ पे नीचे प्लस है। तो पहले तो इसमें हम लोग इन्वर्टेंडो करके प्लस ऊपर लेके आ जाएंगे, ओके। उसके बाद नेक्स्ट क्या करेंगे हम लोग, नेक्स्ट करेंगे जब ये पूरा हो जाएगा ना तो ऐसा ही आएगा, लेकिन यहाँ पे स्क्वायर के जगह पे क्यूब होगा। तो टेकिंग स्क्वायर रूट के जगह पे हम लिखेंगे टेकिंग क्यूब रूट, ठीक है। तो सबसे पहले इसको इसके जैसा बनाना है तो इन्वर्टेंडो लेना पड़ेगा, बिकॉज यहाँ पे ऊपर माइनस नीचे प्लस है, हमको ऊपर प्लस चाहिए होता है, ठीक है, तो ही कैंसिल होगा ना ये, ओके। अगर नहीं लेंगे ना तो क्या होगा पता है, यहाँ पे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो आपको नीचे आएगा sixty one minus one eighty nine, negative numbers आएंगे, प्रॉब्लम नहीं आता, लेकिन सॉल्व करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। अगर मैंने उल्टा कर दिया इसको तो नीचे क्या आएगा, one eighty nine minus sixty one हो जाएगा ना, तो हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो इसको पहले इन्वर्टेंडो लगाते हैं, उल्टा टेंडो, उल्टा टेंडो मत लिखना वहां पे।
तो यहाँ पे इन्वर्टेंडो लगा दिया, ये वाले टर्म को ऊपर भेज दिया, ये वाले टर्म को नीचे। देखो यहाँ पे 189 को ऊपर, 61 को नीचे, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, ये न्यूमरेटर ये डिनोमिनेटर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो हमको मिलेगा numerator plus denominator, numerator minus denominator. Right side में 189 प्लस 61, 189 माइनस 61। ओके, लगा दो जल्दी से, ये खुद से ट्राई कर सकते हो, बस आगे जाके आपको क्यूब रूट लेना है, सब कट होगा और क्यूब रूट आएगा। चलो शुरू करो। तो यहाँ पे ये देखो, ये पूरा है न्यूमरेटर, दोनों जगह प्लस माइनस, और ये डिनोमिनेटर यहाँ पे देखो ये पूरा। तो हमने लगा दिया कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। राइट साइड में तो हमको बहुत इजीली पता चल जाता है क्या आएगा, लेफ्ट साइड में कॉम्प्लिकेशंस लगते हैं। अभी इसको ब्रैकेट को खोलेंगे। अच्छा, इसमें ना बहुत लोग ऐसा सोचते हैं कि अरे ये a minus b the whole cube का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, वो सब नहीं करना पड़ता है। यहाँ पे एट्थ में एक्सपेंशन वगैरह करते तो क्यूब दिखता तो सीधा लगता था अरे क्यूब का फॉर्मूला लगाएंगे, क्यूब का फॉर्मूला तो याद नहीं है, और हम लोग क्वेश्चन से डर जाते थे। यहाँ पे हम लोगों को वो सब करना ही नहीं है, हम लोगों को उसको स्मार्टली हैंडल करना है कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो यूज करके, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग ये ब्रैकेट्स खोल देंगे और ये 189 प्लस 61, 189 माइनस 61 आएगा, वो भी सॉल्व कर लेंगे। तो ये मैंने ब्रैकेट्स खोल दिए। देखो आगे का ब्रैकेट खोलने में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है क्योंकि उसके आगे तो प्लस साइन ही है। ये वाला ब्रैकेट जब खोला तो ये प्लस आएगा और ये प्लस इंटू माइनस माइनस रहेगा, कोई साइन चेंज होगा ही नहीं, सिर्फ ब्रैकेट खोल देना है। जब यहाँ पे ब्रैकेट खोलेंगे तो ये माइनस हो जाएगा एंड जब ये माइनस इसके साथ जाएगा तो माइनस इंटू माइनस बन जाएगा प्लस। राइट साइड में 189 प्लस 61 आ गया 250, 189 माइनस 61 आ गया 128। अब देखो ये minus x plus one the whole cube है, यहाँ पे plus x plus one the whole cube है, सेम टर्म लेकिन एक जगह प्लस एक जगह माइनस। तो आप क्या कर सकते हैं, आप इन दोनों को कैंसिल कर सकते हैं। और नीचे क्या है देखो, नीचे माइनस इसके साथ है और ये सेम टर्म यहाँ पे है जिसका साइन है प्लस, प्लस और माइनस, अंदर सेम मसाला है तो हम लोग उसको कैंसिल कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में क्या मिलेगा, three x minus four the whole cube, three x minus four the whole cube, दो बार आ रहा है तो हम लोग लिखेंगे दो बार three x minus four the whole cube, नीचे x plus one the whole cube, x plus one the whole cube दो बार आ रहा है तो उसको भी दो बार लिख देंगे। राइट साइड में कोई चेंज नहीं आएगा, ये ऐसे आ गया। अब देखो यहाँ पे ऊपर नीचे टू कैंसिल हो सकता है ना सेम टेबल में टू में ही, तो टू वन ज़ार टू वन ज़ार वन वन हम लोग जनरली लिखते नहीं है। और यहाँ पे टू फिफ्टी और वन ट्वेंटी एट भी इवन नंबर्स, देखो यहाँ पे लास्ट में जीरो लास्ट में एट, तो दोनों टू में जाएंगे, कट करो टू में, इधर आपको मिलेगा टू वन ज़ार टू, फिर टू टू ज़ार फोर, वन रिमाइंडर आएगा वन जीरो टेन हो जाएगा, वो जाएगा टू फाइव ज़ार, और यहाँ पे मिलेगा टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व और टू फोर ज़ार एट।
अब अच्छे से देखो, यहाँ पे क्यूब, यहाँ पे क्यूब, इसको भी क्यूब के फॉर्म में लिख सकते हो। 125 is nothing but 5 into 5 into 5, 5 five are 25, 25 five are 125। What is 64? 4 into 4 into 4, 4 का क्यूब है, देखो 4 4 are 16, 16 4 are 64। तो आप इसको आराम से 5 क्यूब अपॉन 4 क्यूब लिख सकते हो एंड फिर सब जगह क्यूब होगा, देखो फिर हर जगह क्यूब रूट ले लेंगे, समझा? जैसे स्क्वायर में स्क्वायर रूट करते थे, यहाँ पे क्यूब रूट लेंगे, ऐसे आएगा। 125 को 5 क्यूब लिखा, 64 को 4 क्यूब लिखा, इसका कोई रीजन नहीं लिखना पड़ता, लॉजिकल है। देखो हर जगह क्यूब आ गया, तो आप सब जगह क्यूब रूट लेंगे तो आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा therefore three x minus four upon x plus one is equal to five upon four. देखो हर जगह से क्यूब गायब हो गया, तो रीजन क्या लिख देंगे? Taking cube root on both sides. Okay, ये रीजन लिखना पड़ेगा। अब क्या है, अब तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन है, टाइम पास है ना। क्या आ जाएगा? Four into three x minus four is equal to five into x plus one. Four into three x हो जाएगा twelve x minus four four हो जाएगा सिक्सटीन, फाइव इंटू एक्स हो जाएगा फाइव एक्स, फाइव इंटू वन हो जाएगा फाइव। ये ट्वेल्व एक्स को यहीं पे रखो, ये फाइव एक्स को इधर लेके आओ तो वहाँ पे प्लस था, इधर आके हो जाएगा minus five x equal to, ये फाइव इधर ही रहेगा, माइनस सिक्सटीन वहाँ जाके प्लस सिक्सटीन बन जाएगा, तो मुझे मिलेगा five plus sixteen. Twelve minus five कितना आ जाएगा? Seven x, sixteen plus five हो जाएगा ट्वेंटी वन, और x का वैल्यू क्या आ जाएगा? x आपको मिलेगा ट्वेंटी वन अपॉन सेवन। दोनों एक टेबल में जाते हैं, सेवन वन ज़ार सेवन थ्री ज़ार, तो आपको थ्री अपॉन वन मिला x, मतलब x का वैल्यू हो गया थ्री। है ना इजी? ये वाला पार्ट तो बहुत ही टाइम पास है। और आप देखेंगे ना तो यहाँ से यहाँ तक हमेशा सेम होता है, इधर क्यूब था इसलिए क्यूब रूट लिया, इसके पहले स्क्वायर रूट था तो हमने स्क्वायर किया। उसको सिंपल बनाना है, उसको ये वाले फॉर्म में ले आना है कि आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर सकते हो उसको। ठीक है, जिन लोगों ने खुद से किया उनको ये आंसर आया क्या x इक्वल टू थ्री? नहीं आया तो चेक करो कहाँ पे मिस्टेक किया है। मिस्टेक जनरली यहीं पे होता है, यहाँ पे हो रहा है तो आपने ध्यान ही नहीं दिया क्वेश्चन में। ये बहुत ही सिंपल है, इससे कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे क्या क्यूब रूट वो सब देख देख के डर जाते हैं और मिस्टेक हो जाता है। यहाँ पे मिस्टेक का चांस कम है। कर लिया कॉपी नोटबुक में? तो हम लोगों ने सेम टाइप के तीन क्वेश्चन सॉल्व किए। क्या टाइप था? कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाना। ये जो सिक्स था इसमें एक एक्स्ट्रा स्टेप था इन्वर्टेंडो का, क्योंकि इसमें ऊपर माइनस नीचे प्लस था। हमको ऊपर प्लस और नीचे माइनस चाहिए होता है ताकि ये कैंसिल हो सके और नीचे नेगेटिव नहीं आए।
ठीक है, ये देखो अगर मैं इन्वर्टेंडो नहीं लगाता यहाँ पे तो 189 प्लस 61 और 189 माइनस 61 के जगह पे क्या आता, डायरेक्टली लगा तो आता 61 प्लस 189 61 माइनस 189, यहाँ पे नेगेटिव नंबर आता। क्यों चाहिए स्टार्ट में ही नेगेटिव, है ना, इसलिए उसको उल्टा कर दिया क्योंकि यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस चाहिए। ठीक है, तो हमने ये तीन क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, एक ही टाइप के थे। अभी हम ये दो सॉल्व करेंगे, ठीक है, ये और ये। मैं आपको समझाऊंगा कि क्यों दोनों सेम टाइप के क्वेश्चन है। फिफ्थ में थोड़ा सा अलग स्टेप है इसलिए वो अलग से देखेंगे। फर्स्ट और सेकंड हम एक साथ सॉल्व कर सकते हैं। अभी इसमें सिर्फ तीन क्वेश्चन बचे हैं, उसके बाद Practice Set 4.3 खत्म हो जाएगा। ध्यान दो। तो मैंने अभी जो आपको थर्ड, फोर्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन कराया उसमें न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो प्लस माइनस करके बहुत कुछ कट गया एंड न्यूमरेटर डिनोमिनेटर देखो कितना सिंपल हो गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि नीचे जो टर्म्स थे देखो टर्म्स सेम है, इसलिए जब प्लस होगा तो कुछ टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे, माइनस होगा तो कुछ टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे, लेकिन टर्म्स सेम होना जरूरी है। यहाँ पे भी टू एक्स प्लस वन है, यहाँ पे भी टू एक्स प्लस वन है, टू एक्स माइनस वन है, टू एक्स माइनस वन है, तो यहाँ पे फ्री में उन्होंने हमको टर्म्स सेम करके दिए थे। थर्ड क्वेश्चन में ऐसा था। फोर्थ, फोर्थ तो इतना कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा था रूट वाला, लेकिन फिर भी आपने कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाया तो कितनी सारी चीजें कैंसिल हो गई और एंड में ये इतना खराब दिखने वाला क्वेश्चन इतना सिंपल बन गया। बट क्यों ऐसा हुआ? Because यहां देखो ऊपर और नीचे सेम टर्म्स है, साइन अलग अलग है, लेकिन कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो करने के बाद वो सेम दिखने वाले टर्म्स एक दूसरे के साथ कैंसिल होने लगे। अभी जो नया टाइप मैं सिखा रहा हूं उसमें वो डायरेक्टली आपको फ्री में सेम टर्म्स नहीं दे रहा, आपको जबरदस्ती फ्री टर्म्स लाने पड़ेंगे, उनको सेम बनाना पड़ेगा तो ही वो कट होंगे। ठीक है, तो अभी फर्स्ट वाला देखते हैं। तो यहां पे देख लो, x square plus twelve x minus twenty upon three x minus five equal to एक और टर्म दिया नीचे टू एक्स प्लस थ्री। ऐसे ही पहली बार इसको देखेंगे तो हमको कुछ सिमिलर नहीं लगता है इसमें, लेकिन जब पैटर्न ढूंढेंगे ना, इसमें आपको पैटर्न ढूंढना है। यहाँ देखो थ्री एक्स माइनस फाइव है, ये ऊपर ट्वेल्व एक्स माइनस ट्वेंटी, सिर्फ ये टर्म देखो, इसमें ट्वेल्व और ट्वेंटी दोनों फोर में जाता है। तो अगर मैं ये दोनों टर्म में से फोर कॉमन ले लूँ तो क्या हो जाएगा, फोर इधर कॉमन आएगा, थ्री एक्स बचेगा अंदर because four three ज़ार ट्वेल्व एक्स होता है, माइनस फाइव आएगा because four into five twenty होता है। ठीक है, निकालना नहीं है कॉमन, सिर्फ पैटर्न चेक करना है। सिमिलरली जब आप ये दोनों में भी देखेंगे तो फोर कॉमन आएगा, देखो अंदर टू एक्स आ जाएगा because four into two x eight x होता है, प्लस यहाँ पे थ्री आ जाएगा because four into three twelve होता है। यहाँ देखो ऊपर थ्री एक्स माइनस फाइव, नीचे भी थ्री एक्स माइनस फाइव, यहाँ ऊपर टू एक्स प्लस थ्री, नीचे भी टू एक्स प्लस थ्री। दिख गया पैटर्न? एक बार लिख के बता रहा हूँ, पैटर्न आपको सिर्फ देखना है, सॉल्व नहीं करना। यहाँ पे देख लो पैटर्न, यहाँ पे ट्वेल्व एक्स माइनस ट्वेंटी में फोर कॉमन लिया तो अंदर क्या बचेगा, फोर थ्री जार ट्वेल्व होता है, twelve x, four into minus five आ जाएगा माइनस ट्वेंटी। यहाँ पे फोर कॉमन लिया तो फोर इंटू टू एक्स हो जाएगा eight x and four into plus three हो जाएगा प्लस ट्वेल्व। ये करना नहीं है स्टेप, सिर्फ दिमाग में सोचना है। मतलब अगर मैं फोर से मल्टीप्लाई करूँ थ्री एक्स माइनस फाइव को तो मुझे क्या मिलेगा, ट्वेल्व एक्स माइनस ट्वेंटी। तो अगर मैं यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर दूँ तो क्या मिलेगा, ट्वेल्व एक्स माइनस ट्वेंटी। और फिर अगर मैं इस पे कॉम्पोनेंडो या डिविडेंडो कुछ करूं तो ऊपर नीचे सेम टर्म होंगे तो कैंसिल होने का चांस है। यहाँ पे भी देखो फोर को टू एक्स प्लस थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये मिलता है ना, तो दोनों जगह मैं नीचे फोर से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ क्या? फोर से मल्टीप्लाई करना मतलब वन अपॉन फोर से मल्टीप्लाई करना ना, दोनों जगह कर सकते हैं। बट कहाँ से आया वन अपॉन फोर समझा आपको? बिकॉज ये ट्वेल्व एक्स माइनस ट्वेंटी में ये सेम टर्म नीचे वाला दिख जाता है फोर से मल्टीप्लाई करके। ओके, तो ये स्टेप मत करना, ये स्टेप सिर्फ दिमाग में सोचना है। क्या करेंगे इसमें, हम सीधा दोनों तरफ वन बाय फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे ऐसे लिख दिया multiplying both sides by one upon four. दोनों को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो लोग इक्वल ही रहते हैं, ये रूल हमको पता है। अब ये फोर को इससे मल्टीप्लाई करो क्या मिलेगा, फोर इंटू थ्री एक्स आ जाएगा twelve x, four into minus five आ जाएगा माइनस ट्वेंटी। न्यूमरेटर तो वन से मल्टीप्लाई हो गया सेम ही रहेगा। यहाँ पे फोर इंटू टू एक्स आ जाएगा eight x and four into plus three आ जाएगा प्लस ट्वेल्व। न्यूमरेटर यहाँ पे भी सेम रहेगा। तो नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा, अब मुझे यहाँ पे जब ये इसको ऊपर लेके आऊँ ना तो मुझे ट्वेल्व एक्स को काटना है बिकॉज एक्स का सिर्फ एक टर्म बचना चाहिए, तो मेरा काम हो जाएगा। अगर एक्स स्क्वायर के साथ ये एक्स वाला टर्म आ गया तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा। मतलब मुझे यहाँ पे इसको माइनस कर दिया तो ट्वेल्व एक्स ट्वेल्व एक्स कट जाएंगे, तो मैं यहाँ पे डिविडेंडो लगाऊंगा। अगर यहाँ पे डिविडेंडो लगाया तो देखो ये पूरा न्यूमरेटर ये डिनोमिनेटर, तो क्या आ जाएगा, numerator minus denominator upon denominator, सिर्फ डिविडेंडो लगाया, माइनस होगा ना खाली। और यहाँ पे भी सेम न्यूमरेटर और ये डिनोमिनेटर ऐसे आ जाएगा। तो क्या लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे x square plus twelve x minus twenty और डिविडेंडो लगाया, देखो यहाँ पे minus of twelve x minus twenty the whole upon twelve x minus twenty. Right side में क्या मिलेगा, राइट साइड में भी आपको मिलेगा equal to x square plus eight x plus twelve minus eight x plus twelve upon eight x plus twelve. दोनों जगह लगेगा ना डिविडेंडो। यहाँ पे रीजन में आप लिख सकते हो बाय डिविडेंडो।
ओके, अब जब ये ब्रैकेट खोलेंगे आप तो देखो माइनस ट्वेल्व एक्स हो जाएगा और ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा। यहाँ पे ये माइनस एट एक्स हो जाएगा और माइनस और प्लस माइनस हो जाएगा। ठीक है, समझा क्यों किया? नेक्स्ट स्टेप में आपको समझ जाएगा क्या हो रहा है यहाँ पे। ये आ गया नेक्स्ट स्टेप। ये वाला जो दिख रहा है minus twelve x and minus और माइनस प्लस ट्वेंटी, आगे वाला टर्म तो सेम रहेगा। और इधर ये वाले साइड में क्या आया देखो, ये तो सेम है, minus eight x and minus of plus minus हो जाएगा। अब देखो सेम टर्म्स कौन से हैं यहाँ पे, आपको क्लियरली दिख रहा है कि यहाँ माइनस ट्वेल्व एक्स है, वो ये प्लस ट्वेल्व एक्स के साथ कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे माइनस एट एक्स है, वो ये प्लस एट एक्स के साथ कैंसिल हो जाएगा। तो क्या बचेगा हमारे पास, यहाँ पे देखो ये माइनस ट्वेंटी ये प्लस ट्वेंटी के साथ कट हो जाएगा एंड यहाँ पे माइनस ट्वेल्व ये प्लस ट्वेल्व के साथ कट हो जाएगा। तो क्या बचा सिर्फ ऊपर, ऊपर आपके पास बचा सिर्फ एक्स स्क्वायर और नीचे क्या आ गया twelve x minus twenty equal to, यहाँ पे बचा एक्स स्क्वायर और यहाँ बचा एट एक्स प्लस ट्वेल्व। दिख रहा है कितना सिंपल हो गया। ये कहाँ से मिला है आपको, आप देखिए आपको क्वेश्चन में क्या दिया था और आपने डिविडेंडो लगा के उसको इतना सिंपल बना दिया है सॉल्व करने के लिए। ठीक है, इसके बाद जो स्टेप्स है थोड़े ट्रिकी है, लेकिन पहले ये समझ लो ये क्यों वन बाय फोर से मल्टीप्लाई किया था, क्योंकि पैटर्न दिख गया था ऊपर हमको। ठीक है, इसको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नीचे twelve x minus twenty R था जो ऊपर ऑलरेडी है, और ऊपर नीचे जब सेम आता है तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो दोनों में से कुछ लगा के टर्म्स कैंसिल होने का चांस होता है। ठीक है, इसलिए हम लोग ने इसको वन बाय फोर से मल्टीप्लाई किया था। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो अब इसको देखो, सिर्फ इसको सॉल्व करने का है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कहीं पे भी। सॉल्व करना मतलब क्या होता है, सॉल्व करना मतलब x का वैल्यू फाइंड करना। x का वैल्यू फाइंड करने का बहुत सारा तरीका है, एक है सब्सटीट्यूशन। आप x equal to zero substitute करके देखो यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, zero square twelve into zero, zero square कितना होता है zero upon twelve into zero zero हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी, तो आपको मिलेगा zero upon minus twenty. Zero को माइनस ट्वेंटी से डिवाइड करोगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो, है ना। तो एल एच एस में इसको अगर हम जीरो एक्स को सब्सटीट्यूट करते हैं तो वैल्यू जीरो आ रहा है। राइट हैंड साइड ये वाला टर्म देख लो, एक्स के जगह जीरो डालो तो जीरो स्क्वायर हो जाएगा zero upon eight into zero आ जाएगा जीरो प्लस ट्वेल्व आ जाएगा ट्वेल्व, जीरो डिवाइड बाय ट्वेल्व क्या आता है जीरो। तो दोनों जगह जीरो आ रहा है, दोनों जगह जीरो मतलब जीरो इक्वल टू जीरो होता है ना, मतलब x इक्वल टू जीरो हम लोग सब्सटीट्यूट कर रहे हैं तो ये इक्वल टू रह रहा है, मतलब वो उसका सोल्यूशन है। ठीक है, क्यों कर रहे हैं आपको समझ में आएगा। तो अगर x इक्वल टू जीरो लेते हो तो क्लियरली समझ में आ रहा है कि x equal to zero solution है, तो यहाँ पे हम लोग ये लिख देंगे स्टेप। कैसे लिखना है ये, ऐसे लिखेंगे, this equation is true for x equal to zero, therefore x equal to zero is a solution to the given equation. हमने सब्स्टिट्यूट करके चेक कर लिया ना, वो दिखाने की जरूरत नहीं है आपको, सिर्फ मेंटली सब्स्टिट्यूट करके चेक करना है।
अब अगर x equal to zero नहीं है तो क्या, वो भी लिख के बताना पड़ेगा। Let's say अगर मैं बोलूं if x is not equal to zero, अगर x खुद जीरो नहीं है तो x square भी जीरो नहीं होगा, करेक्ट। और अगर x square भी जीरो नहीं है तो मैं दोनों जगह x square से डिवाइड कर सकता हूं ना, कर सकता हूं ना डिवाइड, ताकि ऊपर नीचे x square cancel हो जाए। अगर x square की वैल्यू जीरो होती ना, सपोज ये नॉट इक्वल टू नहीं होता और इक्वल टू होता और आप जीरो से डिवाइड करते तो प्रॉब्लम हो जाता। क्यों? Because कोई भी चीज को आप जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते, वो डिफाइंड नहीं है, उसकी वैल्यू अभी तक निकाली नहीं गई। जैसे मैंने आपको बताया था, एक कैडबरी आपको दिया और बोला दो लोगों में डिवाइड करो, तो आप उसके दो टुकड़े कर दोगे। तीन लोगों में डिवाइड करो तो तीन टुकड़े कर देंगे। एक बंदे में डिवाइड करो तो एक पूरी डेयरी मिल्क एक ही बच्चे को मिल जाएगी। लेकिन अगर मैं बोलूं ये एक डेयरी मिल्क जीरो में डिवाइड करो तो जादू करना पड़ेगा ना इसको हटाने के लिए। जीरो मतलब कुछ भी नहीं। दिमाग मत लगाना कि अगर मैं खा जाऊंगा डेयरी मिल्क तो जीरो ही बचेगा ना। मैथ्स है, नंबर देखना चाहिए, खा जाऊंगा नहीं, यहाँ पे पता होना चाहिए कि डेयरी मिल्क को जीरो पार्ट्स में डिवाइड करके दिखाओ, नहीं कर सकते। तो किसी भी चीज को आप जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते, इसलिए ये नॉट इक्वल टू लिखना बहुत जरूरी है। एक सोल्यूशन ये है, लेकिन अगर x zero नहीं है तो मैं x से डिवाइड कर सकता हूं, x से मतलब x square से, ताकि x square और x square cancel हो जाए और इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करके मुझे एक सोल्यूशन मिल जाए। ये स्टैंडर्ड स्टेप्स है, ऐसे मत सोचो कि यार यार नहीं करेंगे चलेगा, नहीं चलेगा। ऐसे तीन चार क्वेश्चंस हैं, इसमें है, आगे जाके प्रॉब्लम सेट में है, तो करने तो पड़ेंगे। पहला क्वेश्चन है देख लो, और एक क्वेश्चन इस पे करेंगे तो ये इजी लगेगा। सेम सेम पैटर्न यही लिखना है, ठीक है। तो मैं दोनों तरफ एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर देता हूं, तो ये दोनों तरफ मैंने एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, dividing both sides by x square. क्यों डिवाइड कर पाया मैं? क्योंकि मैंने बताया कि अगर एक्स स्क्वायर जीरो नहीं है तो हम ये कर सकते हैं। अब जैसे ही ऊपर नीचे same x square x square आ गया, आप कट कर सकते हैं इसको। क्या बचा ऊपर? कट कैसे किया? X square one jar x square one jar, यहाँ पे भी x square one jar x square one jar, right. तो ऊपर वन बचा, तो आपको क्या इक्वेशन मिल गया? One upon twelve x minus twenty is equal to one upon eight x plus twelve. Cross multiply कर दो तो आपको मिलेगा देयरफॉर ये one into eight x plus twelve क्या होगा, eight x plus twelve equal to ये one into twelve x minus twenty क्या आएगा, twelve x minus twenty. Okay, तो यहाँ पे जगह प्रॉब्लम है थोड़ा, मुझे ऐसे सॉल्व करना पड़ेगा यहाँ पे साइड में।
क्या आ जाएगा देखो, ये ट्वेल्व को यहीं पे रखो, माइनस ट्वेंटी हो जाएगा प्लस ट्वेंटी, और ट्वेल्व एक्स यहाँ पे और एट एक्स को इस तरफ लेके आऊँगा तो माइनस एट एक्स, ये माइनस ट्वेंटी इधर जाके प्लस ट्वेंटी हो गया। ट्वेल्व प्लस ट्वेंटी क्या आ जाएगा, ट्वेल्व प्लस ट्वेंटी आ जाएगा thirty two equal to twelve x minus eight x हो जाएगा four x. Therefore thirty two upon four is equal to x, ये फोर यहाँ पे जाके डिवाइड हो जाएगा। सॉल्व करो इसको, फोर वन ज़ार फोर एट ज़ार, तो आपको एक्स का वैल्यू क्या आया, एक्स का वैल्यू आ गया एट। तो ये थोड़ा पीछे नेक्स्ट पेज पे करना ही पड़ेगा क्योंकि सोल्यूशन दो है इसका, x इक्वल टू एट आया और x इक्वल टू जीरो भी है, तो ये आंसर लिखना पड़ेगा ना। तो यहाँ पे लिख दिया the solutions of the given equations are x equal to zero जो यहाँ पे हम लोग को मिला था, दिख रहा है, and x is equal to eight जो हम लोग ने ये स्टेप के बाद यहाँ पे निकाला था। थोड़ा जगह कम था इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा एडिट करके ऐसे डाल दिया है, ठीक है। आप अपने बुक में नेक्स्ट पेज पे कर सकते हो। तो एक आंसर हमने यहाँ निकाला था और एक आंसर हमने ये निकाल लिया। बच्चों ये वाला जो पार्ट किया ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से टेक्स्ट बुक में शायद पीछे x इक्वल टू एट एक ही आंसर दिया है, लेकिन जो सॉल्व एग्जाम्पल्स है ना उसमें ये भी करके बताया है कि x इक्वल टू जीरो कैसे आता है आंसर यहाँ। तो ये भी आपको करना ही पड़ेगा, तो ऐसे मत सोचो नहीं करेंगे तो चलेगा, और टेंथ में जाके तो करना ही पड़ेगा, तो अभी से ही कर लो ना। सेम स्टैंडर्ड यही लिखना है आपको, जो ऐसे क्वेश्चन होंगे ना यहाँ पे एग्जैक्टली यही चीज़ लिखनी है और इसका आधा एक मार्क मिल जाएगा आपको। पूरा सोल्यूशन देख लो एक बार। सबसे इंपॉर्टेंट था यहाँ पे ये पैटर्न देखना कि ऊपर और नीचे सेम पैटर्न आ रहा है, इसलिए वन अपॉइंट फोर से मल्टीप्लाई किया। फिर डिविडेंडो लगाया तो सब कुछ कट गया, इतना छोटा सा टर्म आ गया। देखो कितना सिंपल हो गया। X इक्वल टू जीरो के लिए ऐसे बताया उसको सब्सटीट्यूट करके, और फिर एक्स स्क्वायर को कट करके ऐसे सॉल्व करके दूसरा सोल्यूशन निकाला। इसलिए इसमें दो आंसर लिखे हैं, x इक्वल टू जीरो और x equal to eight. Text book में सिर्फ x इक्वल टू एट दिया है, टेंशन मत लो, ये भी राइट है क्योंकि सॉल्व एग्जाम्पल्स में दिया हुआ है। नेक्स्ट करते हैं, लिख लिया नोटबुक में। अब ये क्वेश्चन देख लो यहाँ पे, यहाँ पे इसमें और इसमें कोई पैटर्न दिख नहीं रहा है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन याद है ना, फर्स्ट क्वेश्चन में हमने क्या किया था, यहाँ पे और इसमें कुछ पैटर्न था, लेकिन उसमें ये देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है वो इधर और इधर था, तो इसको मैं वहां पे भेज सकता हूँ क्या? पहले हम लोग कर सकते हैं ना, ऑल्टरनेंडो में अलाउड था ना कि ये टू एक्स प्लस थ्री को इधर भेज दो और इसको यहाँ पे भेज दो, ऑल्टरनेंडो करके प्रॉपर्टी था। तो फर्स्ट स्टेप हम लोग वो कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये दोनों तो अपनी जगह पे ही रहेंगे, ये टू एक्स प्लस थ्री इधर नीचे आ जाएगा और ये जो यहाँ पे उसको इधर भेज दिया, तो मिला five x square minus twenty five x plus twelve. Okay, अब मैं जो आपको बता रहा हूँ ना वो आपको लिख के नहीं देखना, आपको सिर्फ यहाँ पे इमेजिन करना है। यहाँ देख लो, यहाँ पे है टू एक्स प्लस थ्री। अब यहाँ पे तो कुछ कॉमन आ नहीं रहा कि हम लोग two x plus three common ले पाए, है ना। इन दोनों में तो थ्री कॉमन होता है और थ्री कॉमन लिया तो इधर फाइव एक्स आ जाएगा ना, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, हमको टू एक्स चाहिए। तो आप ये दोनों को ऑब्जर्व करेंगे ना तो आपको समझ में आएगा, इसमें से अगर आपने फाइव एक्स कॉमन ले लिया यहाँ पे से फाइव एक्स कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा अंदर टू, क्योंकि टेन है तो फाइव टू ज़ार टेन और एक्स स्क्वायर है तो एक और एक्स आएगा, प्लस इसमें से फाइव एक्स ले लिया, फिफ्टीन को लिखा फाइव इंटू थ्री और फाइव ले लिया तो बचा क्या अंदर थ्री बचा ना, फाइव और एक्स तो बाहर आ गया तो अंदर थ्री बचा, दिख रहा है two x plus three two x plus three. Same way यहाँ पे भी ये दोनों में से आप देखो फाइव एक्स को कॉमन ले लो तो अंदर क्या बचेगा एक्स, क्योंकि five x into x five x square होगा, माइनस यहाँ पे से फाइव एक्स कॉमन लिया तो क्या बचेगा सिर्फ five, because five into five twenty five और साथ में एक्स, एक्स माइनस फाइव देखो नीचे वाला आया समझ में। तो ये दोनों में से आगे के दोनों में से आप फाइव एक्स कॉमन ले रहे हैं दोनों जगह पे तो हमारा काम हो रहा है, ठीक है। लेकिन ये कॉमन नहीं लेना है, आप फाइव एक्स ले रहे हो, यहाँ पे फाइव एक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये दोनों आ जाता है ना, इसलिए हम लोग दोनों साइड नीचे फाइव एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे इसको फाइव एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो five x into two x हो जाएगा ten x square plus five x into three हो जाएगा फिफ्टीन एक्स, दिख रहा है ये मिलेगा। सिमिलरली इसको फाइव एक्स से मल्टीप्लाई किया तो क्या मिलेगा, five x into x five x square minus five x into five twenty five x, ये वाला। पता कैसे चला कि फाइव एक्स से मल्टीप्लाई करना है, इधर से ही कॉमन लेके चेक किया, ठीक है, ऐसे ही रैंडमली हवा में नहीं निकाला है फाइव एक्स, यहाँ पे से कॉमन लेके चेक किया कि फाइव एक्स कॉमन ले रहे हैं तो नीचे वाला टर्म आ रहा है, मतलब नीचे वाले टर्म को फाइव एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर वाला टर्म मिलेगा। तो हम लोग दोनों तरफ फाइव एक्स से मल्टीप्लाई कर सकते हैं ना, तो कर दो जल्दी से मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे दोनों तरफ हमने वन अपॉन फाइव एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर कुछ नहीं चाहिए था इसलिए ऊपर वन ही रखा है, नीचे हमको इसको फाइव एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये मिल रहा है ना। ये क्यों ला रहे हैं हम लोग सेम टर्म, ताकि हम लोग इसमें डिविडेंडो लगा के इसको कैंसिल कर सकें। अभी इसको सॉल्व करना बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन इसको सिंपल बना देंगे तो आगे इसको सॉल्व करना बहुत ईजी हो जाएगा। अब ये फाइव एक्स को अंदर इससे मल्टीप्लाई कर दो तो क्या मिलेगा आपको, मैं सिर्फ डिनोमिनेटर करके बता रहा हूँ आपको। Five x into two x करोगे तो फाइव इंटू टू मिल जाएगा टेन, एंड ये एक्स इंटू एक्स हो जाएगा एक्स स्क्वायर। जब ये फाइव एक्स ये थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो फाइव थ्री ज़ार हो जाएगा फिफ्टीन, साथ में इधर एक्स था तो एक्स तो आएगा ही, ठीक है। मैं सिर्फ डिनोमिनेटर बता रहा हूँ, न्यूमरेटर वैसे का वैसा कॉपी कर लेंगे। यहाँ पे फाइव एक्स को इससे मल्टीप्लाई करो, फाइव एक्स इंटू एक्स हो जाएगा five x square and five x into minus five है ना, यहाँ पे प्लस है यहाँ पे माइनस है, प्लस इंटू माइनस आ जाएगा माइनस, एंड फाइव एक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, साथ में एक्स तो आ जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स। न्यूमरेटर सिर्फ वन से मल्टीप्लाई हो रहा है तो सेम टू सेम चीज़ आ जाएगी, यहाँ पे भी वन से मल्टीप्लाई हो रहा है सेम हो जाएगा। तो लिख लो नीचे न्यूमरेटर। तो अब आपको देखो न्यूमरेटर तो यही है, यहाँ पे दिख रहा है ten x square plus fifteen x, यहाँ पे भी ten x square plus fifteen x. तो जब इस पर डिविडेंडो लगाएंगे तो ये ऊपर माइनस होगा ना डिनोमिनेटर, तो ये कैंसिल होने का चांस है। जब इसका डिविडेंडो लगाएंगे तो ये दोनों कैंसिल होने का चांस है, है ना। डिविडेंडो ही लगाएंगे ना, क्योंकि डिविडेंडो में माइनस आता है। तो इस पर अभी हम लोग क्या करेंगे, डिविडेंडो लगा देंगे। तो क्या आएगा डिविडेंडो में, numerator minus denominator upon denominator, यही था डिविडेंडो। और यहाँ पे भी आएगा numerator minus denominator upon denominator. खाली कॉम्पोनेंडो लगाना होता तो प्लस लिखते हैं यहाँ पे प्लस, लेकिन हमको डिविडेंडो लगाना है तो इस पे लगाओ डिविडेंडो। साथ में सॉल्व करो नोटबुक में, लास्ट में पूरा कॉपी करेंगे ऐसे नहीं करना है, सिर्फ वीडियो नहीं देखना है, साथ में सॉल्व करना है। तो इसका नेक्स्ट स्टेप आप इसके ऊपर डिविडेंडो लगा के चेक करो कि आपको आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ मैंने डिविडेंडो लगा दिया, देखो ये है अपना न्यूमरेटर माइनस ये है अपना डिनोमिनेटर अपॉन डिनोमिनेटर, तो नीचे सेम रहेगा। इधर भी देखो ये न्यूमरेटर आ गया माइनस ये डिनोमिनेटर आ गया और नीचे तो डिनोमिनेटर ही रहेगा, सिर्फ डिविडेंडो लगाया। अब ये ब्रैकेट जब आप खोलेंगे तो ये माइनस अंदर जाएगा तो इधर मिलेगा माइनस टेन एक्स स्क्वायर और ये माइनस इंटू प्लस हो जाएगा माइनस, तो आपको मिलेगा माइनस फिफ्टीन एक्स। जब ये माइनस अंदर जाएगा तो मिलेगा माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, लेकिन ये माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस ट्वेंटी फाइव एक्स। तो यहाँ पे मैंने ये ब्रैकेट्स खोल दिए, दिख रहा है ये माइनस इंटू प्लस माइनस हो जाएगा एक साइन चेंज, और यहाँ पे माइनस इंटू माइनस प्लस आएगा। बाकी तो सिंपल था। अब कट करके देखते हैं क्या क्या कट हो रहा है। देखो ये माइनस फिफ्टीन एक्स, ये प्लस फिफ्टीन एक्स के साथ कैंसिल, फिर ये माइनस टेन एक्स स्क्वायर, ये प्लस टेन एक्स स्क्वायर के साथ कैंसिल। नेक्स्ट यहाँ पे देखो ये माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स, ये प्लस ट्वेंटी फाइव एक्स के साथ कैंसिल, फिर ये minus five x square plus five x square के साथ कैंसिल। कितना सही है ना, कितना कुछ कैंसिल हो गया। क्या बचा देखो ऊपर खाली सिर्फ बचा सिक्सटी थ्री अपॉन नीचे आ गया ten x square plus fifteen x. यहाँ पे क्या बचा ट्वेल्व, बाकी सब कट गया ना, दिख रहा है। और नीचे बचा five x square minus twenty five x. कितना इजी हो गया, दिख रहा है कितना कॉम्प्लिकेटेड था ऊपर, क्वेश्चन भी कितना कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन उसको आपने ये बना दिया है। कितना इजी हो गया इसको सॉल्व करना। अब अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे डायरेक्टली तो कुछ कट नहीं रहा है, दिख रहा है ना, पर यहाँ पे देखो इन दोनों में फाइव एक्स कॉमन है और इसमें भी फाइव एक्स कॉमन है, तो फाइव एक्स कॉमन लिया तो कट होने का चांस है। तो मैं क्या करता हूँ नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे सिक्सटी थ्री लिख देता हूँ अपॉन ये इसमें से फाइव एक्स कॉमन निकाल लिया। अगर इसमें देखो टेन को फाइव इंटू टू लिखा, फाइव बाहर निकाल लिया और ये एक्स स्क्वायर में से एक एक्स निकाल लिया, तो बचा क्या एक टू और एक एक्स, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया टू एक्स। फिर इसमें से भी फाइव और एक्स कॉमन निकाला तो फिफ्टीन को लिखा फाइव इंटू थ्री और एक फाइव ले लिया और एक एक्स ले लिया, बचा क्या सिर्फ थ्री, तो प्लस साइन था तो प्लस और यहाँ पे आ गया थ्री। सिमिलरली यहाँ पे क्या होगा, ये ट्वेल्व आएगा फाइव एक्स स्क्वायर में से फाइव एक्स कॉमन निकाला तो एक एक्स बचा, माइनस ये ट्वेंटी फाइव एक्स को फाइव इंटू फाइव एक्स लिख दिया और एक फाइव एक्स कॉमन ले लिया तो बचा सिर्फ फाइव, तो फाइव को यहाँ पे लिख दिया। अब मुझे क्या करना है, मुझे ये फाइव एक्स काटना है। अगर फाइव एक्स को काटना है तो मुझे दोनों साइड फाइव एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये मैं फाइव एक्स फाइव एक्स को ऐसे काट सकता हूँ ना, दोनों साइड कर रहा हूँ तो। बट कुछ भी अगर मल्टीप्लाई करना है तो वो जीरो नहीं हो सकता। तो यहाँ पे x zero है कि नहीं वो चेक कर लो। x के जगह पे जीरो सब्स्टिट्यूट कर तो क्या आएगा, फाइव इंटू जीरो जीरो। यहाँ पे कुछ भी आए जीरो से मल्टीप्लाई होके ये पूरा जीरो ही बन जाएगा ना। यहाँ पे भी देख लो फाइव इंटू जीरो, फिफ्टी मत लिखना, फाइव इंटू जीरो जीरो हो जाएगा। जीरो इंटू ये zero minus five minus five आया, हंड्रेड आया, कुछ फर्क नहीं पड़ता, जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो नीचे जीरो ही आ जाएगा। तो x zero कर रहा हूं तो दोनों जगह डिनोमिनेटर में जीरो आ रहा है, तो x तो जीरो है नहीं, आपको कोई नहीं बताने वाला है चेक करके। डिनोमिनेटर में जीरो होता है तो क्या प्रॉब्लम होता है मैंने बताया था ना। तो जो इसके पहले के क्वेश्चन में किया था ना, x is equal to zero is a solution, यहाँ पे वो ऑप्शन ही नहीं है क्योंकि x equal to zero हो ही नहीं सकता। आप नहीं भी चेक करते तो कोई फर्क नहीं पड़ता है यहाँ पे, बट चेक कर लो ना, एक नई चीज़ सिखाई है मैंने। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे दोनों तरफ फाइव एक्स से मल्टीप्लाई कर दूंगा, फिर फाइव एक्स को कैंसिल कर दूंगा। तो नेक्स्ट स्टेप होगा multiplying both sides by five x. तो यहाँ पे लिख दिया multiplying both sides by five x. अब ये फाइव एक्स और फाइव एक्स को हम कैंसिल कर देंगे, ठीक है। हम नहीं लाया ताकि ये फाइव एक्स को कैंसिल कर सके। फाइव एक्स वन ज़ार, फाइव एक्स वन ज़ार, और यहाँ पे भी five x one ज़ार, फाइव एक्स वन ज़ार कट गया। क्या बचा आपके पास, ऊपर बचा सिक्सटी थ्री और नीचे बचा टू एक्स प्लस थ्री, और यहाँ बचा ऊपर ट्वेल्व और नीचे बचा एक्स माइनस फाइव। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर दो, बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा ना। करो क्रॉस मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, sixty three into x minus five is equal to twelve into two x plus three, sixty three x, sixty three into minus five आएगा minus three hundred fifteen, twelve into two x आ गया twenty four x, twelve into plus three हो गया प्लस थर्टी सिक्स। ये सिक्सटी थ्री एक्स को यहीं पे रखा, ट्वेंटी फोर एक्स को यहाँ लेके गया तो माइनस हो जाएगा, माइनस थ्री वन फाइव को उधर भेज दिया तो प्लस थ्री वन फाइव हो जाएगा। थर्टी सिक्स तो इधर का इधर ही है। सिक्सटी थ्री माइनस ट्वेंटी फोर आता है थर्टी नाइन, लेकिन साथ में एक्स था दोनों के पास तो एक्स आएगा। Thirty six plus three hundred and fifteen हो जाएगा थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी वन। अगर एक्स का वैल्यू चाहिए तो थर्टी नाइन को उधर भेजेंगे, यहाँ पे थर्टी नाइन मल्टीप्लाई हो रहा था, वहाँ जाके डिवाइड होगा। अब इसको कट करते हैं, देखो थ्री में जा रहा है ना, थ्री प्लस फाइव एट होता है, एट प्लस वन नाइन, तो नाइन थ्री में जाता है तो ये नंबर भी थ्री में जाएगा। थ्री प्लस नाइन ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व थ्री में जाएगा तो थर्टी नाइन भी जाएगा। थ्री में कट करके देखते हैं, ये मिलेगा थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री थ्री ज़ार नाइन, और यहाँ पे मिलेगा थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री वन ज़ार थ्री, ट्वेंटी वन आएगा थ्री सेवन ज़ार। अभी मुझे पता है कि वन वन सेवन तो थर्टीन के टेबल में ही जाता है, है ना, थर्टीन नाइन ज़ार वन हंड्रेड एंड सेवनटीन होता है, तो थर्टीन वन ज़ार और ये हो जाएगा थर्टीन नाइन ज़ार। तो हमको क्या मिल गया यहाँ पे, x is equal to nine upon one, which is, क्या लिख सकता हूँ वहाँ पे मैं, therefore x is equal to nine, nine upon one nine ही होता है ना।
ओके, तो ये आ गया हमारा आंसर x equal to nine. तो नीचे क्या लिख देंगे, x equal to nine is the solution to the given equation. ऐसे आ जाएगा x equal to nine is the solution of the given equation. थोड़ा जगह का प्रॉब्लम है, आप आपके नोटबुक में नेक्स्ट पेज पे कर सकते हो। मैं नेक्स्ट पेज करूंगा ना तो बार बार स्क्रोलिंग हो जाएगा। ओके, इजी था ना, देख लो एक बार पूरा सोल्यूशन। यहाँ पे हम लोगों ने ये दोनों में कॉमन निकाला था, ठीक है। मैंने आपको एग्जैक्टली बताया कि कैसे पता चलता है कि वन अपॉन फाइव एक्स से क्यों मल्टीप्लाई करना है। डन, चलो कर लो नोटबुक में कॉपी फटाफट। साथ में सॉल्व किया था ना, उसके बाद भी एक बार तो खुद से करना ही है ये क्वेश्चन। डन, तो फोर्थ क्वेश्चन में अपना फर्स्ट भी हो गया, सेकंड भी हो गया, अब सिर्फ ये फिफ्थ बचा है। फिफ्थ वाला तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन दिख रहा है, फिफ्थ वाला सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया है four x plus one the whole square plus two x plus three the whole square upon four x square plus twelve x plus nine equal to sixty one upon thirty six. कुछ कॉमन निकाल के पैटर्न तो बन नहीं रहा है यहाँ पे। तो एक बार हम लोग ये डिनोमिनेटर को अच्छे से देखते हैं। देखो पहले डिनोमिनेटर को खाली सॉल्व करके बता रहा हूँ आपको, एग्जाम में अलग से सॉल्व नहीं करना है, ये आपके समझने के लिए। यहाँ पे आप चेक करो, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो इसमें प्रोडक्ट और फैक्टर वाला हमने सिखाया था ना एट्थ स्टैंडर्ड में, हमने काफ़ी क्वेश्चन किए थे। प्रोडक्ट क्या है यहाँ पे देखो, प्रोडक्ट है plus four into plus nine, तो आ जाता है प्लस थर्टी सिक्स। अब इसके फैक्टर्स निकालने हैं आपको। फैक्टर्स कैसे आने चाहिए कि मल्टीप्लाई करके प्लस थर्टी सिक्स आए और ऐड करके प्लस ट्वेल्व आए। क्या आता है थर्टी सिक्स में आपके पास नाइन फोर ज़ार होता है, लेकिन नाइन प्लस फोर करोगे तो ट्वेल्व नहीं आएगा, तो ये तो गया। फिर आपके पास कितना होता है, फोर नाइन ज़ार सेम आ जाएगा। फिर ट्वेल्व थ्री ज़ार होता है, तो twelve into three thirty six आएगा, लेकिन ट्वेल्व प्लस थ्री ट्वेल्व नहीं आएगा और ट्वेल्व माइनस थ्री भी ट्वेल्व नहीं आएगा। और सिक्स का देखते हैं, six into six thirty six and six plus six twelve आने का चांस है। तो हम लोग इसके फैक्टर्स लेते हैं सिक्स एंड सिक्स। याद है कैसे करते थे, इसका साइन जो है वो यहाँ से आएगा तो इधर आ जाएगा प्लस, और इसका साइन जो है वो प्लस इंटू प्लस आ जाएगा प्लस। तो हम लोग मिडिल टर्म को स्प्लिट करेंगे तो हमको क्या मिलेगा यहाँ पे, therefore four x square plus six x plus six x, ये है ना, इसको स्प्लिट किया, ठीक है। बाकी आप देखो फोर एक्स स्क्वायर और plus nine same to same है। अब ये दोनों में क्या कॉमन है देखो, ये दोनों में आप देखेंगे तो टू तो कॉमन है ही, फोर में भी टू आएगा, सिक्स में भी टू आएगा, और इसके पास दो एक्स है, इसके पास एक एक्स है। तो जब ये दोनों का जोड़ी बनाया तो एक टू को कॉमन ले लिया और एक एक्स को कॉमन ले लिया। अंदर क्या बचेगा, इधर फोर को टू इंटू टू में से एक टू ले लिया और दो एक्स में से एक एक्स ले लिया, तो बचा सिर्फ टू एक्स। तो यहाँ पे लिख दिया टू एक्स।
बीच में प्लस है तो प्लस लिखा। फिर ये सिक्स एक्स में से सिक्स को लिखा टू इंटू थ्री और उसका एक टू बाहर निकाल लिया और एक एक्स बाहर निकाल लिया, तो बचा क्या सिर्फ थ्री, तो यहाँ पे लिख दिया थ्री, ठीक है। प्लस इन दोनों में देखो यहाँ पे सिक्स है और यहाँ पे नाइन है, सिक्स और नाइन दोनों थ्री के टेबल में जाते हैं तो थ्री कॉमन ले लिया। इसमें से सिक्स को लिखा था थ्री इंटू टू और थ्री कॉमन ले लिया तो बचा क्या टू एंड एक्स, मतलब टू एक्स। एंड ये नाइन को थ्री इंटू थ्री लिया और एक थ्री कॉमन ले लिया बाहर तो बचा सिर्फ एक थ्री, तो ये आ गया प्लस थ्री। यहाँ पे दिख रहा है दोनों के पास two x plus three, two x plus three है, तो मैंने लिख दिया two x plus three common बाहर, अंदर क्या बचेगा ये टू एक्स प्लस थ्री। अब same number into same number देखो two x plus three into two x plus three, two x plus three into two x plus three क्या होता है two x plus three the whole square ना, टू इंटू टू क्या होता है टू स्क्वायर ना, five into five five square, कोई भी quantity x into x x square, तो देखो ना same bracket into same bracket तो सेम ब्रैकेट स्क्वायर। तो मतलब ये जो डिनोमिनेटर है ना उसको आप ऐसा लिख सकते हो, ठीक है। ये हमने एट्थ स्टैंडर्ड में सीखा था फैक्टराइजेशन में और अभी भी आपको काम आने ही वाला है, टेंथ में भी काम आएगा, इसलिए ये तो आना चाहिए, ठीक है। ये कोई बताने नहीं वाला आपको, ये आपको करके भी नहीं बताना है, बट ये कॉपी कर लो नोटबुक में कहीं पे फटाफट। ये मैं इरेज कर रहा हूँ, ये two x plus three square जो है वो मैं इसके जगह पे यहाँ पे लिख दूंगा। फिर दिख रहा है ऊपर भी two x plus three the whole square, ये वाला इधर नीचे आ जाएगा, सेम आ जाएगा। डिविडेंडो लगाएंगे तो ये कैंसिल होने का चांस है ना, आगे जाके होगा ही कैंसिल, ठीक है। चलो ये इरेज कर रहा हूँ मैं, एक बार देख लो जो मैंने सिखाया वो इसको मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है। बाकी ये स्टेप से ये स्टेप में कोई चेंज नहीं है, ये ऐसे का ऐसा, ये ऊपर वाला ऐसे का ऐसा, सिर्फ ये हाईलाइटेड पार्ट चेंज हुआ है। ये कैसे आया मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। अब देखो ऊपर नीचे सेम है तो डिविडेंडो लगाएंगे तो इसका कैंसिल होने का चांस हो जाता है ना, तो इस पर डिविडेंडो लगाते हैं। डिविडेंडो मतलब ये पूरा न्यूमरेटर, ये denominator, numerator minus denominator upon denominator, और यहाँ पे भी numerator minus denominator upon denominator, ठीक है। तो ये पूरा टर्म न्यूमरेटर में आएगा तो क्या मिलेगा, तो यहाँ पे डिविडेंडो लगा दिया, ये पूरा टर्म ऐसे का ऐसा माइनस डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर जो था वो बेचारा नीचे ऐसे का ऐसा रहेगा, यहाँ पे सिक्सटी वन माइनस थर्टी सिक्स और नीचे थर्टी सिक्स है वो ऐसे ही रहेगा। अब यहाँ पे देखो इसका साइन माइनस और सेम टर्म के साथ प्लस है, तो हम लोग खुशी खुशी इन दोनों को कट कर देंगे, ये जाएगा और ये जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा लेफ्ट साइड में देखो, ऊपर बचेगा सिर्फ four x plus one the whole square और नीचे बचेगा two x plus three the whole square. Right side में देख लो सिक्सटी वन माइनस थर्टी सिक्स आप करेंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे फाइव, फाइव माइनस थ्री हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव आएगा और नीचे मिला थर्टी सिक्स, दिख रहा है यहाँ पे, इसको सॉल्व किया तो आया ट्वेंटी फाइव और नीचे का थर्टी सिक्स आई। अब याद है हमने फर्स्ट जो तीन क्वेश्चंस किए थे उसमें ये स्क्वायर था, देखो अगर मैं ट्वेंटी फाइव को फाइव स्क्वायर लिख दूं और थर्टी सिक्स को सिक्स स्क्वायर लिख दूं और फिर सब जगह स्क्वायर रूट ले लूं तो हर स्क्वायर कट हो जाएगा ना, याद है ना, करते थे हम लोग ऐसा, यही फोर्थ क्वेश्चन में ही हम लोग ने तीन क्वेश्चन ऐसे सॉल्व किए थे। ठीक है, तो मैं इसको लिख दूंगा देयरफॉर, ये जो है ना 25 को लिखा 5 स्क्वायर और 36 को लिख दिया 6 स्क्वायर, 6 इंटू 6 36 होता है, 5 इंटू 5 25 होता है। फिर सब जगह से स्क्वायर रूट ले लिया तो क्या आएगा, ऐसे आ जाएगा। ये सेम यहाँ पे कॉपी किया, फिर देखो सबके पास स्क्वायर है, हर एक टर्म के पास स्क्वायर है, तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लेंगे, तो ये स्क्वायर और ये स्क्वायर के साथ ये स्क्वायर कैंसिल, ये स्क्वायर और ये स्क्वायर के साथ ये स्क्वायर कैंसिल, तो बचा से four x plus one upon two x plus three और यहाँ पे बचा फाइव अपॉन सिक्स। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सॉल्व हो गया एक्स के लिए। एक्स का वैल्यू निकालना है ना सोल्यूशन मतलब, ये आप खुद से करेंगे, क्या आता है चेक करो जल्दी से, ऐसे आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई किया, six into four x plus one, फिर five into two x plus three, पूरा सॉल्व किया तो आंसर आया x equal to nine upon fourteen. ऐसे मत सोचना अरे नाइन अपॉन फोर्टीन ऐसा आंसर कैसे हो सकता है, मैंने बोला था क्या ऐसा आंसर नहीं हो सकता, उसने क्वेश्चन में ऊपर लिखा है क्या, भाई ध्यान रखना फ्रैक्शन में आंसर नहीं आएगा, नहीं बोला है तो क्यों फालतू का दिमाग लगा रहे हो, आंसर आ सकता है जो आया वो। तो यही अपना फाइनल आंसर है, x equal to nine upon fourteen is the solution of the given equation. अच्छा क्वेश्चन था ना ये, एट्थ स्टैंडर्ड का कॉन्सेप्ट भी यूज हुआ इसमें। ये वाला जो पार्ट है ना उसको ऐसा लिखा, उसके लिए एट्थ स्टैंडर्ड में हमने जो स्प्लिट द मिडिल टर्म सीखा था वो यूज किया हमने। बाकी तो ये डिविडेंडो लगाया, ये स्क्वायर का स्क्वायर रूट लिया, ये सब तो सेम है, पहले किया हुआ है, नया सिर्फ ये है। ओके, तो देख लो पूरा सोल्यूशन एक बार फटाफट से नोटबुक में कॉपी करो। और ये जो फैक्टराइजेशन था ये मैंने ऑलरेडी आपको पहले बता दिया था, इरेज कर दिया है, वो भी आपने नोटबुक में कॉपी कर लिया होगा ऐसा मैं अज्यूम कर रहा हूँ। एग्जाम में लिख के नहीं बताना है, सोल्यूशन सिर्फ इतना दोगे तो फुल मार्क्स मिल जाएगा। ओके, कर लिया कॉपी? तो यहाँ पे हमारा ये फिफ्थ क्वेश्चन भी खत्म होता है एंड इसी के साथ पूरा फोर्थ क्वेश्चन खत्म एंड Practice Set 4.3 भी खत्म होता है। तो इसके हमने तीन लेक्चर्स किए, पहले लेक्चर में मैंने ये कराया, सेकंड लेक्चर में ये ब्लू वाला कराया और थर्ड लेक्चर में मैंने पूरा फोर्थ क्वेश्चन के छह क्वेश्चन सॉल्व करा दिए। ठीक है, तो यहाँ पे लेक्चर खत्म करते हैं एंड नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग Practice Set 4.4 करेंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, लिंक भी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो ताकि उनको भी Practice Set 4.3 अच्छे से समझ में आ जाए। आपको खुद से मिनिमम हर एक क्वेश्चन दो बार प्रैक्टिस करना है, तब जाके आपके दिमाग में अच्छे से जाएगा। रट्टा नहीं मारना, लेकिन हर एक स्टेप समझ में आना चाहिए क्यों कर रहे हो। ओके, अगर अभी तक वीडियो देख रहे हो तो सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो, बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही 4.4 का वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.